ठीक है भाई, सब लोग तैयार हैं? आज हम लोग यूनिट फर्स्ट का जो पहला चैप्टर है the living world, उसका Quick Revision करेंगे। और क्विक का मतलब क्विक ही होता है, बहुत स्पीड में बताएंगे, लेकिन कुछ नहीं बोलेंगे ज़्यादा, ठीक है ना। तो और हमें उम्मीद है कि सारे लोगों के पास अपने इस तरह के मॉड्यूल होंगे, और जिसके पास ना हो तो कोचिंग के नंबर पे फ़ोन करें तो उनको PDF फॉर्म में भेज दी जाएगी, और जहाँ भी है वहाँ से प्रिंट आउट निकलवा लें, ठीक है ना। चलो, तो चैप्टर है the living world, और जिसकी सबसे पहली यूनिट है, हेडिंग है what is life, जीवन क्या है। भाई अलर्ट बैठना, बहुत तेज बोलेंगे, ठीक है ना। जैसा कि तुम लोग जानते हो कि इलेक्ट्रॉन मिल जाए, प्रोटॉन मिल जाए और न्यूट्रॉन मिल जाए तो क्या बन जाता है, तो एटम्स बन जाता है। और एटम्स मिल जाए तो क्या बन जाता है, मॉलिक्यूल बन जाते हैं। मॉलिक्यूल बन जाते हैं तो कंपाउंड बन जाता है। कंपाउंड मिल जाए तो हम मिक्सचर बन जाता है <clears throat> mixture बन जाता है। और स्पेलिंग भी जरूरी नहीं पूरी लिखे, ठीक ना। मिक्सचर बन जाता है। और बहुत सारे अगर मिक्सचर मिला दिए जाएं तो हमने तुमसे कहा था जैसे एक गिलास पानी में हम चीनी घोल दें अर्थात कार्बोहाइड्रेट, दूसरे गिलास में घी तेल डाल दें अर्थात फैट, तीसरे गिलास में अगर हम कच्चा मुर्गी अंडा फोड़ दें अर्थात प्रोटीन, और ये सारे गिलास पानी किसी बाल्टी में उड़ेल दो तो बाल्टी में क्या बन जाएगा, मिक्सचर ऑफ मिक्सचर। अब मिक्सचर ऑफ मिक्सचर स्वयं कहते हैं प्रोटोप्लाज्म को। किसको कहते हैं? प्रोटोप्लाज्म को कहते हैं। चाहे प्रोटोप्लाज्म बोल दें, चाहे इसी को सेल बोल दें। और तुम भी जानते हो कि सेल मिल जाए तो क्या बन जाता है, टिश्यू बन जाता है। टिश्यू मिल जाए तो ऑर्गन बन जाता है, ऑर्गन मिल जाए तो ऑर्गन सिस्टम, और ऑर्गन सिस्टम मिल जाए तो पूरा ऑर्गेनिज्म बन जाता है। तो चीज बायोलॉजी की सबसे छोटी यूनिट इसी को कहते हैं। इससे पहले तो केमिस्ट्री, उसके बाद जो होती है बायोलॉजी शुरू होती है। तो हमने तुमसे कहा था कि जीवन क्या है, इसी मिक्सचर ऑफ मिक्सचर पर फोकस करो और तुम्हें सबने अपने आप समझ में आ जाएगा। ऐसा लगता है कि what is life, लगता है कि life is a complicated organization of molecules that shows reactions resulting into growth, metabolism, consciousness, reproduction etcetera. तो इस तरह से हमने तुम्हें जीवन का एक आधार बताया, भौतिक आधार किसको कहते हैं, प्रोटोप्लाज्म को। हम नहीं कहते, ये स्वयं हक्सले ने कहा था, इसको फिजिकल बेसिस ऑफ लाइफ कहा था। बताते हैं कि जितने भी लिविंग बींग्स होते हैं, चाहे उनका बॉडी ऑर्गेनाइजेशन कैसा भी हो, तुम भी जानते हो अमीबा यूनिसेलुलर होता है, प्लांट कैसे होते हैं, एनिमल्स कैसे होते हैं, जितने भी लिविंग बींग्स होते हैं कुछ कॉमन करेक्टर शो करते हैं। सबसे पहला करेक्टरिस्टिक बताने जा रहे हैं जिसका नाम है ग्रोथ। किसको कहते हैं ग्रोथ? माने सिंपली होता है वृद्धि। ग्रोथ माने वृद्धि। तो हमने तुमसे कहा कि ग्रोथ माने होता है इरिवर्सिबल इंक्रीज इन साइज, और किसी का साइज हो सकता है, ये अलग बात है। प्लांट ग्रोथ चैप्टर में पढ़ाएंगे जब, तब हम तुम्हें बताएंगे। अगर हम फ्रूट के बारे में बात करते हैं तो ग्रोथ माने होता है इन फ्रूट के वॉल्यूम को देख लेते हैं। अगर लीफ के बारे में बात करते हैं सरफेस एरिया को देखते हैं, प्लांट हाइट के बारे में बात करते हैं तो हम लेंथ को देखते थे, पॉलन ट्यूब के बारे में बात करते हैं तो हम लेंथ को देख सकते थे। लेकिन हम तुम्हें बताएं तो इसलिए ग्रोथ मतलब होता है इरिवर्सिबल इंक्रीज इन साइज। अब हमने तुमसे बताया था कि जितने प्लांट अर्थात मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें ग्रोथ के तमाम तरीके होते हैं। सबसे पहला तरीका होता है growth due to increase in cell number. और सेल नंबर कैसे बढ़ेगा? सेल डिवीजन की वजह से। तो कह सकते हो growth due to cell division, चाहे सेल डिवीजन कह दो। और इसी को हमने तुमसे कहा था कभी कभी कहते हैं मल्टीप्लिकेटिव ग्रोथ। ये अलग बात है कि प्लांट में हम इसके स्वयं दो प्रकार बताएंगे। जैसा कि तुम जानते हो रूट स्टेम के जो टिप पर जन्म से डिवाइडिंग सेल्स होती हैं, उनकी वजह से अगर किसी प्लांट की हाइट बढ़ती थी तो इसको हम लोग प्राइमरी ग्रोथ कहा करते थे। और तुमने कैम्बियम कैम्बियम का नाम सुना हो, उनकी वजह से जो ग्रोथ हुआ करती थी, अर्थात लेटर स्टेज ऑफ लाइफ में जो काम हुआ करता था उसको क्या कहते थे? Secondary growth। उस टिश्यू को तो सेकेंडरी मेरिस्टेम कहते थे और उनकी वजह से जो इंक्रीज होता था उसको हम लोग सेकेंडरी ग्रोथ कहते थे। तो हम तुम्हें बताएं, इसलिए इस ग्रोथ को कभी कभी मल्टीप्लिकेटिव ग्रोथ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? Multiplicative growth। भाई पूरी स्पेलिंग नहीं लिखेंगे, टाइम लग जाता है। दूसरा हमने कहा था कि अगर किसी अंग का साइज बढ़ना है, चाहे प्लांट का ही साइज क्यों ना हो, तो अगर हमने कहा था दूसरा तरीका हो सकता है growth due to increase in cell size, increase in cell size कह दो या कह दो growth due to cell elongation, cell elongation. अब हम तुम्हें बताएंगे इसको कभी कभी हम लोग ऑक्सीडेटिव ग्रोथ भी कहते हैं। क्या कहते हैं? ऑक्सीडेटिव ग्रोथ भी कहते हैं। और तुम्हें हम जब प्लांट ग्रोथ चैप्टर पढ़ाएंगे तब हम बताएंगे कि जैसे ये प्लांट प्लांट सेल है तो इसमें ऐसा भी हो सकता है कि अंदर अंदर एक गुब्बारा फूलने लग जाए जिसको हम लोग वैक्यूल कहा करेंगे, जिसकी वजह से प्लांट साइज बढ़ सकता है। लेकिन तुम जानते हो कि एनिमल <clears throat> cell में वैक्यूल नहीं होती है, तो उसमें तो सिर्फ सिंथेसिस ऑफ प्रोटोप्लाज्म की वजह से ही ग्रोथ हो सकती है। जो सिंथेसिस ऑफ प्रोटोप्लाज्म की वजह से होती है, इस ग्रोथ को हम लोग कहते हैं प्लाज्मेटिक ग्रोथ। क्या कहते हैं? प्लाज्मेटिक ग्रोथ कहते हैं। और ऐसा लगता है ये गुब्बारे की तरह फैल गई है, अर्थात इसको कहते थे एक्सपेंसिव ग्रोथ। तो इस तरह से अब तुम्हें जब हम बोन्स और कार्टिलेज पढ़ाएंगे तो हम बताएंगे कि मान लो ये किसी बोन का क्रॉस सेक्शन है, इसमें अंदर ग्राउंड मैट्रिक्स होता है जिसमें छोटे छोटे पिट पाए जाते हैं जिनको हम लोग लैकुनी कहते थे। और इन्हीं लैकुना के अंदर अगर बोन पढ़ा रहे तो ऑस्टियोसाइट, कार्टिलेज पढ़ा रहे तो उनको कॉन्ड्रोसाइट कहेंगे। और जैसे हमारे शरीर से पसीना निकलता है वैसे इनके शरीर से ग्राउंड मैट्रिक्स सिक्रेट होता है। जैसे जैसे ग्राउंड मैट्रिक्स की मात्रा बढ़ती है ओवरऑल कार्टिलेज या बोन का साइज बढ़ता चला जाता है। तो ये जो साइज बढ़ रहा है यहाँ पर एक्स्ट्रा सेलुलर मैटेरियल के डिपोजिशन की वजह से होता है। तो इस ऐसी ग्रोथ को कहते हैं एक्रीशनरी ग्रोथ। क्या कहते हैं इसको? एक्रीशनरी ग्रोथ। तो हम तुम्हें बताए थे ग्रोथ के तीन कारण हो सकते हैं किसी मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में। लेकिन एक बात समझ सोचो जरा, जैसे मान लो कोई बैक्टीरिया है और बैक्टीरिया तो यूनिसेलुलर होता है, तो हम इसमें ये वाली बात लागू नहीं कर सकते deposition of extra cellular material, इसलिए बैक्टीरिया में ये वाली ग्रोथ नहीं मानी जाती है। दूसरी बात, ये वाली ग्रोथ भी बैक्टीरिया में कंसिडरेबल नहीं होती है, क्योंकि तुम भी जानते हो सेल का साइज इतना छोटा होता है कि उसको नेकेड आई से देखा भी नहीं जा सकता। अगर हम मुर्गी का <clears throat> अंडा छोड़ दें और सिट्रस फ्रूट के जूसी हेयर छोड़ दें तो ज्यादातर एक सिंगल सेल को हम लोग नेकेड आई से नहीं देख, देख सकते। रॉबर्ट हुक ने भी सोलह सौ पैंसठ में माइक्रोस्कोप से ही सेल को देखा था। तो इस तरह से यहाँ अगर किसी बैक्टीरिया का सेल साइज बढ़ भी जाए तो वो नगण्य होता है, निग्लिजिबल होता है। इसलिए बैक्टीरिया में अर्थात यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म में माना जाता है कि ग्रोथ का मुख्य कारण होता है क्या? Cell division. और तुम भी जानते हो जब बैक्टीरिया में सेल डिवीजन होगा तो नंबर ऑफ इंडिविजुअल्स बढ़ेंगे, इसलिए आजकल कहा जाता है कि increase in mass and increase in number are the twin characteristic of growth. अच्छा एक बात बताना, ग्रोथ दर्शाना मुर्दों का काम होता है कि जिंदों का काम होता है? तो ग्रोथ जो होते हैं लिविंग ऑर्गेनिज्म दर्शाते हैं, डेड ऑर्गेनिज्म डेड जो होते हैं वो ग्रोथ नहीं करते हैं। फिर हम तुम्हें एक बात बताएं कि यह कहा जाता है कि unicellular organism by growth cell division, multicellular organism by growth, इतने सारे तरीके हमने तुम्हें बताए थे। अब एक बात बताएं कि जो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनमें तो प्लांट भी आते हैं, एनिमल्स भी आते हैं, लेकिन हम तुम्हें बताएं एनिमल और प्लांट की ग्रोथ में बहुत बड़ा अंतर होता है। जैसे <clears throat> plant होते हैं तो इनके रूट और शूट टिप पर तुम जानते हो मेरिस्टेमेटिक सेल्स पाई जाती हैं, जिनकी वजह से ये जिंदगी भर अपनी लंबाई बढ़ा सकते हैं, अर्थात इनमें लोकलाइज्ड बट इनडेफिनिट ग्रोथ होती है, अनिश्चित काल तक के लिए ग्रोथ होती है। लेकिन जो एनिमल्स होते हैं, हम लोगों में ऐसे उंगली रख के नहीं बता सकते कि संडे को नाक की लंबाई बढ़ेगी, मंडे को कान की लंबाई बढ़ेगी। हम लोगों के शरीर का वृद्धि बॉडी ऑर्गन एक निश्चित प्रोपोर्शन में बढ़ता है, अर्थात हम लोगों में ग्रोथ होती है डिफ्यूज टाइप की। और तुम भी जानते हो इक्कीस साल के बाद लगभग लगभग हमारी लंबाई बढ़ना बंद हो जाती है। तो एनिमल्स में कैसी ग्रोथ होती है? डिफ्यूज बट डेफिनेट, और प्लांट में होती है लोकलाइज्ड बट अनिश्चित काल तक इनडेफिनेट ग्रोथ पाई जाती है। तो हम यही बता रहे थे, चूंकि जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं उनको उनमें ग्रोथ मतलब होता है इंक्रीज इन सेल नंबर, और इन, जब भी एक सेल डिवाइड करती है तो सेल डिवीजन को सेल रिप्रोडक्शन भी कहा जा सकता है। इसलिए हम कह सकते हैं कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए सेल डिवीजन और ग्रोथ एक दूसरे के पर्यायवाची है। लेकिन तुम जानते हो मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म में भी अगर हम लोगों की संतानें पैदा होगी तो खानदान का ग्रो करेगा, खानदान का बायोमास बढ़ेगा, लेकिन हम लोगों में रिप्रोडक्शन का फिनोमिना पूरी तरह अलग होता है, ग्रोथ का फिनोमिना होता है। इसलिए मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म के लिए कहा जाता है कि ग्रोथ जो होती है और रिप्रोडक्शन म्यूचुअली एक्सक्लूसिव फिनोमिना होते हैं। मतलब जैसे सिक्के के दो पहलू हैं, एक दूसरे से जुड़े भी होते हैं और दोनों दोनों की शकल सूरत भी अलग अलग प्रकार की होती है। अब हमें एक बात बताई थी कि अगर हम इंक्रीज इन मास को अगर ग्रोथ का लिविंग बींग्स का इंक्रीज इन मास को अगर ग्रोथ कहते हैं तो तुम भी जानते हो कि रेगिस्तान में मान लो ये बालू का ढेर है और कई बार आंधी तूफान आ जाता है और सारी बालू आके इसके ऊपर डिपॉजिट हो जाती है, ढेर का साइज बढ़ जाता है। या ऐसा करना, एक दिन <clears throat> पानी में एलम सोल्यूशन बना लेना और एक लकड़ी पे ऐसे बांध के मिट्टी फिटकरी का ढेर लटका देना, देखो कि क्या होगा, धीरे धीरे इस फिटकरी का साइज बढ़ना शुरू हो जाएगा। अगर अर्थात बालू के ढेर का साइज बढ़ना शुरू हो जाएगा तो इंक्रीज इन मास तो यहाँ पर भी होता है, लेकिन क्या इसको जिंदा कहें? तो हमने बताया तुम्हें कि ये जो ग्रोथ हो रही है एक्सटर्नल ग्रोथ हो रही है, बाहर से पार्टिकल के जमा होने के वजह से हो रही है। तो इंक्रीज इन मास अगर ग्रोथ है तो फिर ये भी लिविंग बींग्स होने चाहिए। इसीलिए हमने तुम्हें बताया कि increase in mass living non living दोनों करते हैं, इसलिए इन ग्रोथ को ग्रोथ के दम पे हम केवल ये नहीं कह सकते हैं, इंक्रीज इन मास के दम पे हम ये नहीं कह सकते हैं कि कौन लिविंग है कौन नॉन लिविंग है। इसीलिए ग्रोथ को defining feature of living beings नहीं माना जाता है। इसके बाद जो हमने कहा था कि सारे लिविंग बींग्स एक और फिनोमेना दर्शाते हैं जिसका नाम है रिप्रोडक्शन। रिप्रोडक्शन माने क्या होता है? अपनी जैसी संतानें पैदा करना, अर्थात वो बायोलॉजिकल प्रोसेस जिससे प्रत्येक ऑर्गेनिज्म अपनी जैसी संतानें पैदा करता है, इसी को रिप्रोडक्शन कहते हैं। और जब हम तुम्हें रिप्रोडक्शन चैप्टर पढ़ाएंगे तो दिखाएंगे कि रिप्रोडक्शन के दो मुख्य तरीके होते हैं, नंबर एक सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, नंबर दो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन। जो <clears throat> sexual reproduction होता है, हमने तुमसे कहा था कि संतान प्राप्त करने का कोई ऐसा तरीका जिसमें स्पर्म ओवा का फर्टिल फ्यूजन हो, और स्पर्म ओवा के फ्यूजन को क्या कहते हैं हम लोग? फर्टिलाइजेशन। और तब जाके जाइगोट बने, फिर जाके कहीं एम्ब्रियो बने और जब जाके जाके संतान बने, तो इस तरह के <clears throat> method को कहते हैं। तो आफ्टर फर्टिलाइजेशन अगर संतान प्राप्त होती है तो इसको कहते हैं सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन। और विदाउट फर्टिलाइजेशन, ऐसी हमारी बॉडी सेल छुड़ाई जंतर मंतर मारा और एक से दो संतान तैयार हो गए तो इसको कहते हैं असेक्सुअल। तो विदाउट फर्टिलाइजेशन असेक्सुअल और विद आफ्टर फर्टिलाइजेशन अगर कहते हैं तो इसको कहते हैं असेक्सुअल रिप्रोडक्शन के हालांकि तमाम तरीके पढ़ाएंगे, जैसे असेक्सुअल रिप्रोडक्शन पढ़ाएंगे बाय सेल डिवीजन, तो हम तुम्हें बताएंगे कि सेल डिवीजन द्वारा सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, जैसे जितने यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म होते हैं, चाहे मोनेरन्स हो चाहे प्रोटिस्टन्स हो, वो सब यूनिसेलुलर होते हैं। और उनमें क्या होता है कि सिंपली माइटोसिस या एमाइटोसिस द्वारा सेल एक से दो में डिवाइड हो जाती है। इसलिए कहा था कि यूनिसेलुलर ऑर्गेनिज्म के केस में रिप्रोडक्शन और इंक्रीज इन नंबर दोनों एक ही बात होती है, एक दूसरे के पर्यायवाची होते हैं।
तो इस तरह से जब डिवीजन हुआ करेगा तो अलग बात है कि जब कोई यूनिसेलुलर प्लांट दो डॉटर्स में डिवाइड हुआ करेगा तो इसको हम लोग बाइनरी फिजन कहा करेंगे। क्या कहेंगे? बाइनरी फिजन कहेंगे। हाँ, अलग बात है कि अगर सेल साइज इक्वल नहीं है, छोटा बड़ा है, तो फिर हम इसको बडिंग कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? बडिंग कह सकते हैं। जब कभी unicellular plant more than two daughters में डिवाइड हो जाता तो मोर देन टू के लिए पॉली या मल्टी शब्द बोला जाता, तो इस केस को हम लोग मल्टीपल फिजन भी कहा करेंगे। फिर साथ ही साथ हम तुम्हें बताएं कि तुमने अगर कभी स्पंजेस का नाम सुना हो तो स्पंजेस जो पानी में रहते हैं तो पानी वाटर बॉडी सूखने वाली होती है, तो वो जानते हैं हम मर जाएंगे, तो क्या करते हैं अपने शरीर में जो है आर्कियोसाइट सेल का मांस बना लेते हैं और इसी को इंटरनल बड कहते हैं या जिम्यूल कहते हैं। क्या कहते हैं? जिम्यूल। तो जिम्युलेशन द्वारा भी हम तुम्हें असेक्सुअल रिप्रोडक्शन बताएंगे। इसके बाद तुम्हें हाइड्रा के बारे में बताएंगे। हाइड्रा जब पानी में रहता है, मतलब जब कंडीशन फेवरेबल होती है, जब कंडीशन फेवरेबल होती है तभी हम तुम्हें बताएंगे कि उसके गैस्ट्रिक और स्टार्क रीजन के जंक्शन पर हम सेल्स का इंटरस्टिशियल सेल्स का मास बन जाता है, जिसको बड कहते हैं। क्या कहते हैं? बड। तो बडिंग द्वारा भी हो सकता है, बस ये अंतर अलग बात है कि ईस्ट यूनिसेलुलर है, उसमें भी बडिंग शब्द बोला जाता था, हाइड्रा मल्टीसेलुलर होता था। साथ ही साथ हम तुम्हें बताएंगे कि जितने ऑर्गेनिज्म जिनकी बॉडी थ्रेड लाइक होती है अर्थात फिलामेंटस होती है, उनके धागा को एक से बीस से तोड़ दो, एक से दो बन जाते हैं, तो हम इस तरह से बाई फ्रेगमेंटेशन भी होता है। क्या तुमने शब्द सुना था पावर ऑफ रीजनरेशन, पुनरुद्भवन की क्षमता होती बहुत से जीवों में। ये अलग बात है कि प्लांट की तुलना में एनिमल्स में रीजनरेशन पावर कम होती है और जैसे जैसे लोअर से हायर एनिमल्स की तरफ बढ़ते हैं रीजनरेशन पावर और घटती चली जाती है। जैसे हमारे बॉडी के नर्वस टिश्यू में तो बिल्कुल रीजनरेशन पावर नहीं बची है ना। तो इस तरह से फ्रेगमेंटेशन होता है। साथ ही साथ हम तुम्हें वेजिटेटिव प्रोपेगेशन तभी पढ़ाएंगे, अभी ज्यादा बात नहीं करेंगे। और साथ ही साथ हम बाई स्पोर्स पढ़ाएंगे। स्पोर्स तो तुम भी जानते हो कि जो फंजाई होते हैं वो मिलियंस स्पोर्स बनाते हैं जिनका डिस्पर्सल हो जाता है, इसलिए जो होते हैं फंजाई होते हैं लगभग लगभग हर जगह पाए जाते हैं, विश्वव्यापी होते हैं। याद आया तुम्हें? और फ्रेगमेंटेशन जिनकी बॉडी थ्रेड थ्रेड लाइक होता है, चाहे जैसे इलोथ्रिक्स स्पाइरोगायरा का नाम सुना होगा, थ्रेड लाइक बॉडी होती है। जो फंगल बॉडी होती है अलग बात, उसको माइसिलियम कहते हैं, वो भी लेकिन धागे का जाल होता है और प्रत्येक धागे को हाइफी कहते थे, हाइफी को तोड़ के फेंक दो, एक से दो बन जाए। साथ ही साथ तुम्हें क्या मॉस का प्रोटोनीमा याद आया? मॉस का प्रोटोनीमा भी याद आया। इस तरह से असेक्सुअल रिप्रोडक्शन द्वारा सभी जीव अपनी संतानें पैदा करते हैं। लेकिन हम तुम्हें बताएं तो जितने लिविंग बीइंग्स होते हैं वो रिप्रोडक्शन दर्शाते हैं, मतलब उल्टा बोले कि नॉन लिविंग रिप्रोडक्शन नहीं दर्शाते। ऐसा कभी नहीं होता कि साइकिल से साइकिल अपने आप बन जाए, कंप्यूटर से कंप्यूटर अपने आप बन जाए। लेकिन फिर भी हम बताएं कि हम रिप्रोडक्शन कौन कर पाता है कौन नहीं कर पाता है, इसके दम पर हम लिविंग नॉन लिविंग को डिस्टिंग्विश नहीं कर सकते हैं। क्योंकि तुम भी जानते हो मोहल्ले में कई शादीशुदा लोग ऐसे होते हैं जिनके शादी के बाद बच्चे नहीं पैदा होते, तो क्या हम उनको निर्जीव बोल दें, नॉन लिविंग बोल दें? साथ ही साथ हनी बी, जिसकी कॉलोनी में तीन प्रकार के मेंबर सुने होंगे तुमने, क्वीन सुनी होगी, वर्कर सुने होंगे, ड्रोन सुने होंगे। जो क्वीन वर्कर्स होती है, वर्कर्स वर्कर्स वो स्ट्राइल फीमेल होती है, अर्थात तुम्हें बच्चे पैदा करने की क्षमता नहीं होती है, तो क्या वो जिंदा नहीं होती है? साथ ही साथ हम तुम्हें बताएं, तुम्हें म्यूल्स का नाम सुना हो, म्यूल्स यानी कि खच्चर। पहले तो बताएं म्यूल्स घोड़ा और गधी की संतान है कि गधा और घोड़ी की संतान है? तो ऐसा लगता है अपना देश पुरुष प्रधान देश है, बाप बाप का नाम हमेशा बच्चे के नाम में जोड़ा जाता है।
म्यूल्स अर्थात मूर्ख, और मूर्ख गधा को कहा जाता है, इसलिए वो गधा और घोड़ी की संतान है। लेकिन जो खच्चर होते हैं, म्यूल्स होते हैं, उनमें भी संतान पैदा करने की क्षमता नहीं होती है। तो इस तरह से हम कौन संतान पैदा कर पाता है कौन, माना कि जितने नॉन लिविंग होते हैं उनमें रिप्रोडक्शन की क्षमता नहीं होती है, लेकिन फिर भी चूंकि बहुत से लिविंग बींग्स भी हैं जो रिप्रोडक्शन नहीं कर पाते, इसलिए सिर्फ और सिर्फ रिप्रोडक्शन के दम पे हम लिविंग और नॉन लिविंग को डिफाइन नहीं कर सकते हैं। मतलब ये भी लिविंग बीइंग का डिफाइनिंग फीचर नहीं माना जाता है। साथ ही साथ हम तुम्हें अगला कैरेक्टरिस्टिक बताएं मेटाबॉलिज्म। क्या मेटाबॉलिज्म? हम तुम्हें बताएं कि हमारा जो शरीर होता है वो तमाम सारे केमिकल से मिलकर बना होता है। मान लो जैसे हम लोग खाना खाते हैं तो हम बताएंगे तुम्हें फूड के रूप में हम लोग खाते हैं सात चीजें, जैसे हम लोग कार्बोहाइड्रेट खाते हैं और हम लोग फैट खाते हैं, हम लोग प्रोटीन खाते हैं, हम लोग डी एन ए आर एन ए अर्थात न्यूक्लिक एसिड खाते हैं, साथ ही साथ पानी भी तो पीते हैं, साथ ही साथ चुटकी जो उसकी नमक भी तो डालते हैं, और तो इतने सारे कंपोनेंट होते हैं हमारे बॉडी के। तो हम यही बताना चाहते हैं हमारा जो शरीर होता है वो केमिकल्स का बना होता है और इन केमिकल्स को कई तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। जैसे केमिकल नेचर के आधार पर इनको carbohydrate, fat, protein, nucleic acid, water, vitamin, minerals कह सकते हैं। लेकिन हम तुम्हें बताएंगे कि जब ये एब्जॉर्ब होकर लिवर में जाते हैं और हमारे ब्लड द्वारा पूरे बॉडी में जाते हैं तो हमारा जो बॉडी सेल्स होती है वो एनर्जी बनाने के लिए सबसे पहले कार्बोहाइड्रेट को इस्तेमाल करती हैं। इसलिए हम तुम्हें बताएं कि फंक्शन के आधार पर कभी कभी इनको कुछ और कहा जाता है। जैसे जो कार्बोहाइड्रेट होता है इनको कभी कभी फ्यूल सब्सटेंस कहा जाता है। क्या कहा जाता है? Fuel substance. और जो फैट होते हैं इनको कभी कभी रिजर्व सब्सटेंस भी कहते हैं और इनको बिल्डिंग सब्सटेंस कहते हैं, बिल्डिंग सब्सटेंस। और डी एन ए आर एन ए का मेन रोल होता है मां बाप के लक्षणों को संतान में पहुंचाना, इसलिए इनको हेरिडिटरी सब्सटेंस कहते हैं और इन तीन को कभी कभी मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स भी कहते हैं। तो इस तरह से हमारा शरीर तमाम सारे केमिकल्स का बना होता है जिनको कई तरीके से क्लासीफाई किया जाता है। Chemically carbohydrate, fat, protein, water, vitamin, minerals कह सकते हैं। फंक्शन के आधार fuel substance, reserve substance, building substance, hereditary substance और मेटाबॉलिक रेगुलेटर्स कह सकते हैं। और साथ ही साथ साइज के आधार पर इन भी इनको मैक्रोमोलिक्यूल अर्थात बिग मॉलिक्यूल कह सकते हैं और साइज के आधार पर कभी कभी माइक्रोमोलिक्यूल, जैसे अमीनो एसिड है, ग्लूकोज है, ये मोनोमर है यानी कि माइक्रोमोलिक्यूल्स हैं, और स्टार्च, ग्लाइकोजन या प्रोटीन ये मैक्रोमोलिक्यूल है, पॉलीमराइजेशन से बनते हैं। तो इस तरह से हमारा शरीर तमाम सारे केमिकल्स का बना होता है। लेकिन तुम भी जानते हो कि अगर हमने मान लो कि ये स्टार्च खाया भी है तो जो डाइजेशन होता है छोटे छोटे टुकड़ों में टूट जाता है, यानी कि एक मॉलिक्यूल दूसरी प्रकार की कैटेगरी में बढ़ जाता है। मान लो ये ग्लूकोज यहां पर ब्लड में आ भी गया तो हमारा लिवर जो होता है <clears throat> सबसे पहला डिसीजन लेता है कि वो ब्लड शुगर लेवल मेंटेन करने की कोशिश करता है। और हमने तुमसे कहा था एग्जाम्पल के लिए मान लें कि नॉर्मल ब्लड शुगर लेवल होती है अस्सी से एक सौ दस मिलीग्राम प्रति सौ एम एल ब्लड, और अगर आवश्यकता से अधिक आ जाए तो ये जो ग्लूकोज होता है ये जुड़ जुड़ कर किसी और चीज में बदलने लगता है, अर्थात ग्लाइकोजन में बदलने लगता है, और हमारा लिवर इसको ग्लाइकोजन में बदल देता है। अगर अतिशय ज्यादा इधर से ग्लूकोज आ जाए तो हमारा लिवर इसको किसी और चीज में बदल लेता है, अर्थात फैट में बदल लेता है। और मान लो इधर से ग्लूकोज आना बंद हो जाए तो इसी हम ग्लाइकोजन को फिर से इसमें तोड़ डालते हैं और हमने <clears throat> कहेंगे कि फिर से तोड़ डालते हैं, ये भी खत्म हो जाए तो हम फैट को तोड़ना शुरू कर देते हैं। तो इस तरह से हमारा शरीर केमिकल्स का बना तो होता है, लेकिन शरीर के अंदर ये केमिकल हमेशा एक से दूसरे से दूसरे में, पहले में, पहले में, तीसरे से तीसरे में, इस तरह से इंटर कन्वर्जन चलता रहता है और इन्हीं तमाम इंटर कन्वर्जन वाली रिएक्शन को मिला के हम लोग मेटाबॉलिज्म कहते हैं। हाँ, ये अलग बात है कि मेटाबॉलिज्म के भी दो पहलू होते हैं। क्या दो पहलू पहलू होते हैं? अगर छोटे मॉलिक्यूल को जोड़ जोड़कर बड़ा मॉलिक्यूल बनाया गया तो इस सिंथेटिक प्रोसेस को हम लोग एनाबॉलिज्म कहते हैं, और अगर किसी बड़े मॉलिक्यूल को छोटे में काट डाला जाए तो इस डिस्ट्रक्टिव प्रोसेस को हम लोग कैटाबॉलिज्म कहते हैं। और इसी तरह यहां पर जैसे मान लीजिए ग्लूकोज आया तो तुम भी जानते हो ऑक्सीजन की मदद से उसको जलाएंगे, six C O two plus six H two plus जाके कहीं बनेगा एनर्जी। क्या बनेगी? एनर्जी। और एनर्जी को ही जीवन कहते हैं, लाइफ कहते हैं। इसलिए कहा जाता है end product of metabolism is called energy, end product of metabolism is called life. तो हम तुम्हें यह बताना चाहते हैं कि हमारा शरीर इस तरह से तमाम सारे केमिकल्स का बना होता है जिनको कई तरीके से क्लासीफाई किया जाता है, और इन, इन, हमारे शरीर के अंदर ये केमिकल हमेशा एक से दूसरे में बदलते रहते हैं, दूसरे से पहले में बदलते रहते हैं, पहले से तीसरे में बदलते रहते हैं। इस तरह से जो तमाम थाउजेंड्स ऑफ रिएक्शंस हमारे अंदर चलती रहती है, इन्हीं sum total of all reactions को मिलाकर क्या कहते हैं? मेटाबॉलिज्म, जिसके फलस्वरूप बनती है एनर्जी अर्थात लाइफ। तो हम तुम्हें बताएं कि ऐसा कोई भी ऑर्गेनाइजेशन ऑफ केमिकल्स जिसमें स्वतः एनर्जी पैदा होती हो, गारंटी है वो जो है लिविंग बींग्स कहलाएगा। इसलिए मेटाबॉलिज्म को without any exception defining feature of living being कहलाता है ना, कहलाता है। हाँ, ये अलग बात है कि जब हम लोग ग्लाइकोलिसिस खूब डिटेल में पढ़ते हैं तो तुम जानते हो कि सबसे पहले ग्लूकोज को ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदलते थे। तो ये जो ग्लूकोज है, ग्लूकोज सिक्स फास्फेट में बदलना है, ये तुम लैब में भी करा सकते हो। तो लेकिन चूंकि लैब में जो रिएक्शन कराई गई ये लिविंग थिंग नहीं कहलाएगी, लिविंग रिएक्शन हो सकती है लेकिन लिविंग थिंग नहीं कहलाएगी ना। तो इस तरह से हमने तुमसे बोला था कि डिफाइनिंग फीचर ऑफ यानी विदाउट एनी एक्सेप्शन जो मेटाबॉलिज्म दर्शाए, मॉलिक्यूल्स का ऐसा संगठन जिसमें इंटर कन्वर्जन वाली रिएक्शंस होती रहे और स्वतः एनर्जी पैदा होती रहे, ऐसे संगठन को हम हमेशा जीवित संगठन मानेंगे, लाइफ लाइफ फॉर्म मानेंगे ना। इसके बाद एक होता है कॉन्शियसनेस। क्या होता है कॉन्शियसनेस? माने क्या होता है कॉन्शियसनेस? माने होता है चेतना। चेतना मतलब हमने कहा था हमारे आसपास क्या चल रहा है, अर्थात ability of surrounding, ability to sense surrounding, अपने वातावरण में होने वाले परिवर्तन को महसूस करने करना ही कहलाता चेतना अर्थात कॉन्शियसनेस। और हम तुम्हें बताएं ये most complicated, most obvious feature of living beings माना जाता है। जितने जीव होते हैं सभी में चेतना पाई जाती है। ये अलग बात है कि सेल्फ कॉन्शियसनेस सिर्फ ह्यूमन में पाई जाती है। अब तुम कहो कि बैक्टीरिया में चेतना पाई जाती है, तो तुम सोच के देखो फोटोसिंथेसिस वाले चैप्टर में एक वैज्ञानिक थे, उन्होंने इस स्लाइड के ऊपर ग्रीन एल्गा रख रखा था, और ग्रीन एल्गा के ऊपर जब उन्होंने विबग्योर डाली थी, जब विबग्योर डाली थी तो तुम भी जानते थे जो बैक्टीरिया, और एक कॉर्नर पर उन्होंने एरोबिक बैक्टीरिया रख दिए थे, तो उन्होंने क्या देखा कि जहां पर रेड लाइट निकल रही है, पड़ रही है विबग्योर के अनुसार, जहां पर रेड लाइट पड़ रही थी विबग्योर, तो वहां पर सबसे ज्यादा बैक्टीरिया मूव करके एक्युमुलेट हो गए थे। ऐसा क्यों हुआ हुआ? तो ये अलग बात है कि जहां पर रेड लाइट पड़ी थी वहां फोटोसिंथेसिस ज्यादा हुआ था, और उस फोटोसिंथेसिस के फलस्वरूप ऑक्सीजन निकली होगी, उसी ऑक्सीजन की जरूरत को फुलफिल करने के लिए बैक्टीरिया माइग्रेट कर गए थे। तो इस तरह से इसका मतलब ये हुआ कि बैक्टीरिया में ऑक्सीजन नाम के केमिकल के प्रति चेतना है। साथ ही साथ हम तुम्हें क्या बताएं, प्लांट खासतौर से तुम सूरजमुखी का पौधा देखना, सुबह सुबह जब सूरज निकलते हैं तो उसका मुख जो होता है पूरब की तरफ होता है, दोपहर में आसमान की तरफ होता है, शाम को पश्चिम की तरफ होता है, उसका नाम ही है सूरजमुखी। इसका मतलब सूरजमुखी के पौधे में लाइट के प्रति चेतना है। साथ ही साथ तुमने एंजियोस्पर्म में जब फोटो फोटो पीरियोडिज्म वाला चैप्टर पढ़ोगे, वर्नलाइजेशन वाला चैप्टर पढ़ोगे, तो तुम देखोगे कि बहुत से ऐसे एंजियोस्पर्मिक प्लांट होते हैं जिस पर एक निश्चित घंटे के लिए लाइट पड़ती है तभी वो फ्लावरिंग करते हैं। इसका मतलब उनमें लाइट के प्रति चेतना है। साथ ही साथ जब वर्नलाइजेशन पढ़ोगे तो पता चलेगा कि उनमें टेम्परेचर के प्रति भी चेतना है। और हम लोगों में तो है ही, हम लोग तो घड़ी टाइम भी देख लेते हैं। तो इस तरह से प्रत्येक ऑर्गेनिज्म में चेतना पाई जाती है, इसलिए कॉन्शियसनेस को भी कहा जाता है defining feature of living beings. ये अलग बात है कि ह्यूमन अकेला ऐसा जानवर होता है जिसमें सेल्फ कॉन्शियसनेस भी पाई जाती है। क्या पाई जाती है? Self consciousness. अगर हम तुमसे ये कहें कि कोई इंसान है जो आई सी यू में भर्ती है और उसका जो है हार्ट काम नहीं कर रहा, लंग्स काम नहीं कर सकते, जबरदस्ती मशीन से काम करवाए जा रहे हैं, ब्रेन भी डेड हो गया, बताओ वो जिंदा है कि मुर्दा? तो हम तुम्हें एक बात बताएं कि जो भी कहा जाता है कि जैसे हम डायरेक्ट अब सेल की शुरू कर रहे हैं कि जो सेल होती है फिर टिश्यू बनते हैं, फिर टिश्यू के बाद ऑर्गन बनते हैं, फिर ऑर्गन के बाद ऑर्गन सिस्टम बनते हैं। तो अगर हम तुम्हें बात बताएं कि जो जो इंसान आई सी यू में भर्ती है, कोमा में चला गया, तो चूंकि ये कहा जाता है कि किसी भी चीज का जो फीचर होता है वो तमाम सारी चीजों के इंटरेक्शन से दिखता है। जैसे मान लो हमारा कोई मस्कुलर टिश्यू है जिसमें कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है, तो वास्तव में जो कॉन्ट्रैक्शन ये सिर्फ मसल्स की वजह से नहीं हो रहा है, इनसे बोन्स का भी रोल है, ज्वाइंट का भी रोल है। और अगर नर्व फाइबर यहां तक बिजली ना लाता तो ये मसल कॉन्ट्रैक्शन होता कैसे? अगर हम इंसान लोकोमोशन कर रहे हैं या खाना पचा रहे हैं, सांस ले रहे हैं, तो सांस ले रहे हैं तो केवल लंग्स का ही रोल नहीं है, पूरे पैसेज भी है, लंग्स भी है, डायफ्राम नाम की मसल्स भी है, और साथ साथ ब्लड भी तो ट्रांसपोर्ट करता है। तो इसलिए कहा जाता है तो जो कोमा में इंसान चला गया, वास्तव में अगर उसके ग्लूकोज की बोतल चढ़ रही है, इसका मतलब उसमें जो इंटरेक्शन है वो सेलुलर लेवल का अभी मौजूद है। हाँ, ऑर्गेनिज्म का लेवल का इंटरेक्शन लॉस हो चुका है, इसलिए उसको न तो पूरी तरह हम जिंदा कह सकते हैं, ना पूरी तरह मुर्दा कह सकते हैं। बात समझते हैं ना? हाँ, ये बात खत्म हो गई। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे अगली हेडिंग का नाम है diversity in the living world. चाहे इसको diversity in the living world कर दो, चाहे बायोडाइवर्सिटी। भाई बायोस माने होता है लाइफ, बायोस माने होता है लाइफ फॉर्म, जीव, और डाइवर्सिटी माने होता है विविधता, विविधता अर्थात जीवों की विविधता। जरा सोच के देखो, अगर हम तुमसे कहें कि कहीं एक फ्लावर पॉट रखा है, उसमें एक सूरजमुखी का पौधा लगा है, तो ऐसा लगता है हमें जीवों में एक ही जीव दिखाई दिया। फिर अगर हमने फ्लावर पॉट के बजाय अगर नजर किसी गार्डन की तरफ पहुंचाई तो हो सकता है हमें वहां कई सारे फूल वाले पौधे दिखाई दे, घास भी दिखाई दे। और सोचो हमने अगर रेगिस्तान की तरफ पहुंचाई तो हो सकता है हमें सांप दिखाई, सैंड लिजर्ड दिखाई और कोई कैक्टस प्लांट दिख जाए। और अगर हमने रेन फॉरेस्ट की तरफ पहुंचाई तो भांत भांत प्रकार के हमें जंगल बुक की पिक्चर की तरह पौधे दिखाई पड़ेंगे। तो जीवों की विविधता को बायोडाइवर्सिटी या diversity in the living world कहते हैं। और हमने कहा था बायोडाइवर्सिटी में क्या हुआ कि number and type of organism present on the Earth, number and type of organism present on the earth. और हम तुम्हें बताएं अभी तक जीवों की इतनी जातियां खोजी जा चुकी हैं, कितनी, वन पॉइंट सेवन से लेकर वन पॉइंट एट मिलियन यानी कि सत्रह से अठारह लाख जातियां खोजी जा चुकी हैं। अलग बात है कि इनमें लगभग तेरह लाख यानी कि वन पॉइंट थ्री मिलियन जातियां जो होती हैं वो एनिमल्स की हैं, और लगभग पांच फाइव मिलियन जो स्पीसीज होती हैं, पॉइंट फाइव मिलियन स्पीसीज होती हैं, ये सिर्फ प्लांट की ही खोजी जा चुकी हैं। और ये गारंटी नहीं कि अभी हमने इस पृथ्वी पर पाई जाने वाली सारी जीवों का ज्ञान प्राप्त कर लिया है, न जाने कितनी अननोन स्पीसीज अभी बची होंगी जो हमें <clears throat> खोजनी है। फिर भी वैज्ञानिक मानते हैं कि लगभग लगभग पंद्रह हजार स्पीसीज नई हर नई जातियां हर साल खोज ली जाती हैं। अब हमने तुमसे कहा था कि number and type of organism present on the earth is called biodiversity, और इतनी सारी जातियों को पढ़ पाना इतना आसान नहीं होता है। भाई हम तुमसे पहले पहले चलो कॉकरोच के बारे में पढ़ते हैं, फिर हाउस फ्लाई के बारे में पढ़ते हैं, मॉस्किटो के बारे में, बटरफ्लाई के बारे में, बीटल्स के बारे में, तो पागल हो जाएंगे। एक बात है कि अगर हम कॉकरोच के बारे में पढ़ लें तो लगता है हमको मोटा मोटा पूरे आर्थ्रोपोड्स का ज्ञान हो जाएगा ना। इसीलिए अध्ययन की सुविधा के लिए वैज्ञानिकों ने क्या किया, इन एनिमल्स को, लिविंग बींग्स को क्लासीफाई करने की कोशिश की। तो हम तुम्हें बताएं, पहले जब पढ़ाया जाता था तो कुछ टीचर कहते थे कि चलो आज हम तुम्हें क्लासिफिकेशन वाला चैप्टर पढ़ाएंगे, कुछ टीचर कहा करते थे आज हम तुम्हें टैक्सोनॉमी पढ़ाएंगे, और कुछ टीचर कहते थे आज हम तुम्हें सिस्टमेटिक्स पढ़ाएंगे। हालांकि तीनों मतलब एक साथ एक जैसा नहीं होता है, थोड़ा सा अंतर होता है कि चाहे क्लासिफिकेशन का हो, टैक्सोनॉमी का हो या सिस्टमेटिक्स का हो, ऐसा नहीं होता है। क्लासिफिकेशन माने होता है grouping of anything into category, किसी भी चीज को कैटेगरी में बांटना ही क्लासिफिकेशन कहलाता है। अलग बात है कि आज हम बायो क्लासिफिकेशन की बात करेंगे, जीवों को कैटेगरी में बांटेंगे। और टैक्सोनॉमी में उन रूल रेगुलेशंस का ध्यान दिया जाता है जो क्लासिफिकेशन करते समय आजमाए जाते थे। सिस्टमेटिक्स, जैसे नहीं पुराने जमाने में कहते थे क्रमबद्ध ज्ञान को विज्ञान कहते हैं, तो पुराने जमाने में सिस्टमेटिक्स को भी कहा जाता था सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ ऑर्गेनिज्म, अर्थात इसकी परिभाषा क्लासिफिकेशन जैसी ही थी, लेकिन आज इसका दायरा बढ़ा दिया गया। आज इसमें सिर्फ सिस्टमेटिक अरेंजमेंट ऑफ एनिमल्स ही नहीं करते हैं, आज इसके कई स्टेप बना दिए गए। सबसे पहला स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन। मान लो तुम तालाब किनारे गए और तुम्हें कोई अननोन जानवर मिला, तुम्हें लगता है कि ये कॉकरोच जैसा है, कॉकरोच है नहीं, तो सबसे पहले तो उसकी पहचान करेंगे आखिरकार है क्या ये, फिर उसका हम नाम संस्करण करेंगे अर्थात नॉमेनक्लेचर करेंगे कि फिर इसके बाद हम डिसाइड करेंगे ये पोरीफेरा का मेंबर है कि सिलेंट्रेटा का मेंबर है कि आर्थ्रोपोडा का मेंबर है, अर्थात क्लासिफिकेशन करेंगे। और क्लासिफिकेशन करने के बाद इसका हम फाइलोजेनेटिक रिलेशन स्टैब्लिश करेंगे। फाइलोजेनेटिक जैव विकास के आधार पर इसका रिश्ता क्या है। जैसे हम अपने से समझाएं कि हम बोले कि एक तरफ होमोसेपियंस अर्थात मानव है, दूसरी तरफ बनमानुष है, तीसरी तरफ बंदर है, तो बताओ इन तीनों में सबसे पुराना पूर्वज कौन हुआ? मंकी। उसके बाद ऐसा लगता बनमानुष आए होंगे, उसके बाद ऐसा लगता मानव आया होगा। तो इस तरह से इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप हम स्टैब्लिश करेंगे। हाँ, ये अलग बात है कि इन तीनों को मिलाकर टैक्सोनॉमी ही बोल दिया जाता है और इसको मिला के हम लोग आजकल फाइलोजीनी कहते हैं ना, फाइलोजीनी कहते हैं। हमें कोई बताए कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी किसको कहते हैं? फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहते हैं कैरोलस लिनियस को, और सिस्टमेटिक टर्म भी इन्होंने ही दिया था। हाँ, फादर ऑफ इंडियन टैक्सोनॉमी कहते हैं शांतापो को। किसको कहते हैं? शांतापो को। तो एक एक करके हम तुम्हें सारे स्टेप पढ़ाने जा रहे हैं सिस्टमेटिक्स के। सबसे पहला स्टेप होता है आइडेंटिफिकेशन। आइडेंटिफिकेशन माने क्या होता है? पहचान करना। आइडेंटिफिकेशन माने सिंपली है पहचान करना। और पहचान कैसे करेंगे? खुल जाए बंद अकल का ताला, अर्थात चाबी से करेंगे, की सिस्टम की मदद से करेंगे। की सिस्टम किसने दिया था तो हम तुम्हें बताएंगे कि किस सिस्टम को डेवलप किया था जॉन डे ने। कैसे किया था जॉन डे? जैसे तुम मान लो तालाब किनारे गए और तुम्हें कोई चीज मिला और तुम पकड़ के ले आए कि गुरुजी देखो तो ये क्या है, तो हम तुमसे कहेंगे कि तुमने कभी इसके बारे में पहले सुना जाना नहीं, तो हम तुमसे कहेंगे कि देखो तो थोड़ा सा एक मदद लेनी पड़ेगी। जैसे हम लोग किंगडम मानते थे, पांच किंगडम होते थे। सबसे पहले मोनरा आता था, फिर प्रोटिस्टा आता था, फिर फंजाई आता था, फिर प्लांटी आता था, फिर कौन सा आता था? एनिमेलिया। चलो एनिमेलिया का हम लोग पहला फाइलम पढ़ते थे पोरीफेरा, फिर सीलेंट्रेटा, प्लेटीहेलमिन्थीज, एस्केलमिन्थीज करते करते मान लो यहाँ पर है आर्थ्रोपोडा। इसके बाद मोलस्का सब दुनिया भर के बने रहेंगे। और आर्थ्रोपोडा में भी हम लोग तमाम सारे क्लास पढ़ते थे, जैसे इंसेक्टा पढ़ते थे, ठीक है। अब हम तुम्हें यह बताना चाहते हैं कि जैसे ही तुम अननोन स्पीसीज लेके आए तो फिर हमने सबसे पहले हम क्या करें कि तुमको दो लक्षणों का एक जोड़ा देंगे। हम कहेंगे कि पहले देखो देखो कि जो ऑर्गेनिज्म तुम पकड़ के लाए हो ये यूनिसेलुलर है कि मल्टी सेलुलर है, ये कि मल्टी सेलुलर है। अब तुम समझ गए कि इतना बड़ा है तो एक कोशिका का तो नहीं बना होगा, तुमने मान लो कर दिया, टिक कर दिया, मल्टी सेलुलर होता है। तो ये जो दो कंट्रास्ट कैरेक्टर्स की लिस्ट देते हैं ये आपस में कपलेट कहलाते हैं। चाहो तो पहले वाले को कह दो लीड वन, दूसरे वाले कह सकते हो लीड टू कह सकते हो। हालांकि इतनी सिंपल नहीं होती जितनी सिंपल हम बता रहे हैं। तो इस तरह से तुमने देखा कि ये ऑर्गेनिज्म तो मल्टी सेलुलर लग रहा है, इसका मतलब ये हुआ डिसीजन कि ये मोनरन्स नहीं हो सकता, प्रोटिस्टन नहीं हो सकता है, फंजाई, प्लांटी, एनिमलिया में से कोई हो सकता है। फिर हमने इसी तरह के तुम्हें दो लक्षण दिए कि देखो अच्छा ये विद सेल वाल है कि विदाउट सेल वाल है। तुमने कहा कि ये विदाउट सेल वाल है, तो हम तुरंत समझ गए कि ये फंजाई नहीं हो सकता क्योंकि उनके चारों तरफ काइटिन की बनी सेल वाल होती है। ये प्लांटी नहीं हो सकता है, ये कोई प्लांट नहीं हो सकता क्योंकि इसके ऊपर चारों तरफ सेलुलोज की बनी सेल वाल होती है। विदाउट सेल वाल कौन होते थे? एनिमल्स। अब जैसे तो, <clears throat> तो इस तरह से तुमने जब किंगडम डिसाइड कर दिया, अब डिसाइड करना है कि इसका फाइलम कौन सा है। तो हमने तुमसे मान लो दो एग्जाम दिए, बॉडी पोरस है नॉन पोरस, तुमने कह दिया नॉन पोरस, तो हम समझ गए ये पोरीफेरेंस नहीं हो सकता। ऐसे करते करते फिर हमने दो कंट्रास्ट दिए कि देखो बॉडी जो अपेंडेजेस है वो ज्वाइंटेड है कि अनज्वाइंटेड है, तुमने कहा अनज्वाइंटेड है, तो हम समझ गए कि जो है ये आर्थ्रोपोड है। फिर हमने तुम्हें दिए कि क्या इसके तीन जोड़ी टांगे हैं, क्या इसके विंग्स हैं, तो तुम समझ गए कि ये इंसेक्टा का मेंबर हो सकता है। क्या बॉडी हेड थोरेक्स एब्डोमेन में बटी हुई है। तो इस तरह से हमने तुमसे कहा था कि आइडेंटिफिकेशन माने होता है determination of exact position in the set plan of classification. किसी अननोन ऑर्गेनिज्म को इस किंगडम में या किस फाइलम में या किस क्लास में रखा जाए ये सुनिश्चित करना ही कहलाता है आइडेंटिफिकेशन। और जो की सिस्टम की मदद से किया जाता है, की में जो दो कंट्रास्ट की लिस्ट दी उनको कहते हैं कपलेट। पहले स्टेटमेंट को लीड वन, दूसरे स्टेटमेंट को लीड टू कहा जाता है। हाँ, अभी तुमने ध्यान दिया कि किंगडम डिसाइड करने वाली की अलग होती है, फाइलम डिसाइड करने वाली की अलग होती है, और क्लास या ऑर्डर डिसाइड करने वाली की अलग हुआ करती है। तो इस तरह से एस्टेब्लिशमेंट ऑफ या determination of exact position in the set plan of classification is called identification. Systematics का जो दूसरा स्टेप था वो था नाम संस्करण अर्थात नॉमेनक्लेचर। और नॉमेनक्लेचर में हम तुम्हें बताएंगे कि जब भी हम लोग भी पैदा होते हैं तो पहले ऐसी लोकल मोहल्ले वाले नाम रख देते हैं, उनको कहते हैं लोकल नेम। चाहे तो लोकल नेम कह दो उनको, चाहे कभी कभी वर्नैकुलर नेम भी कहते हैं। और हम तुम्हें बताएं जैसे वर्नैकुलर नेम जो होते हैं, लोकल नेम्स जो होते हैं, इनकी बड़ी खास बात होती है, place to place, time to time, person to person बदलते रहते हैं। जैसे अपने यहाँ चिड़िया होती है जिसको गौरैया कहते हैं, जबकि अंग्रेज उसको स्पैरो कहते हैं, और हमने कहा सुजून कहते हैं जापानीज उसको, जापान में सुजून कहा जाता है, पुर्तगाल में उसको पर्ल कहा जाता है। तो अब सोचो कि इंडियन साइंटिस्ट ने अगर गौरैया में किसी साउंड बॉक्स को खोजा है जिसका नाम साइरिंग्स दिया, अगर वो जापान में कहे कि हमने गौरैया पे साइरिंग्स खोजा है तो वो कंफ्यूज हो जाएगा, समझ नहीं पाएगा किस चिड़िया पे खोजा गया। तो इस तरह से इनकी ड्राबैक क्या था, ये time to time, place to place, person to person बदल बदल जाते हैं, क्योंकि ये नाम लोकल लैंग्वेज में लिखे जाते हैं, वहीं जहां पर ये जानवर खोजा गया वहीं एरिया के लोग रख देते हैं, अर्थात तो लोकल रेजिडेंट्स इसका नाम रखते हैं, ये बदलते रहते हैं। तो वैज्ञानिकों को महसूस हुआ कि एक ऐसा नाम होना चाहिए प्रत्येक स्पीसीज का जो यूनिवर्सल हो, जो उसी नाम से विश्व के सारे वैज्ञानिक उस पर्टिकुलर स्पीसीज को पुकारे। तो और तो हमने तुम्हें बताया, इसलिए समय के अनुसार वैज्ञानिकों को एक साइंटिफिक नेम प्रत्येक ऑर्गेनिज्म का रखने की आवश्यकता हुई। साइंटिफिक नेम जो होते हैं ये लैटिन लैंग्वेज में लिखे जाते हैं। किस भाषा में? लैटिन लैंग्वेज, जिसको डेड लैंग्वेज माना जाता है क्योंकि उसमें भी समय के अनुसार परिवर्तन नहीं होता है। और साथ ही साथ हम तुम्हें बताएं कि साइंटिफिक नेम यूनिवर्सल होते हैं, विश्व के सारे वैज्ञानिक पर्टिकुलर जात को इसी नाम से पुकारे जाते हैं। अब ऐसा भी तो संभव है कि साइरिंग्स चिड़िया का इंडिया में खोजा गया, जापान में भी खोजा गया, मान लो पुर्तगाल में भी खोजा गया। तो जब किसी वैज्ञानिक जो एक ही स्पीसीज के अलग अलग वैज्ञानिक अगर साइंटिफिक नेम रख देते हैं तो वही नियम लागू होता है, पहले आओ पहले आओ, अर्थात यहां यहां पर लॉ ऑफ प्रायोरिटी प्रायोरिटी लागू किया जाता है कि जो सिस्टमेटिक्स की सबसे बड़ी किताब जिसको सिस्टेमा नेचुरी कहते हैं उसमें जो सबसे पहले दर्ज करा देता है उसका वाला मान्य होता है, बाकी सारे नाम रिजेक्ट कर दिए जाते हैं। अर्थात साइंटिफिक नाम साइंटिफिक नाम रखने का सबसे पहला तरीका जो फादर ऑफ टैक्सोनॉमी अर्थात कैरोलस लिनियस ने अपनाया था उसका नाम होता है पॉलिनोमियल नॉमेनक्लेचर। पॉली माने बहुत सारे। इसमें क्या होता था, इस मेथड में जब किसी स्पीसीज का नाम रखा जाता था तो लैटिन भाषा के बहुत सारे शब्द इस्तेमाल किए जाते थे, यहां तक कि पंद्रह पंद्रह तक नाम इस्तेमाल किए जाते थे। लेकिन हम तुम्हें बताएं, जैसे कैरियोफिलम का नाम बताएं तो उसका नाम है कैरियोफिलम सेक्साइटिलिस ओमनिस ग्रेमिनिस, दुनिया भर का। तो लेकिन इतने सारे बड़ा इतना लंबा नाम याद करना मुश्किल होता था। तो एक वैज्ञानिक थे बोहिन, उन्होंने कैरोलस लिनियस को सजेस्ट किया कि प्रभु थोड़ी कृपा करो बच्चों पर और नाम को छोटे कर दो। तब इन्होंने क्या किया कि साइंटिफिक नेम रखने में लैटिन भाषा के दो ही वर्ड का इस्तेमाल किया था। और जैसा कि फादर ऑफ टैक्सोनॉमी, इनका खुद का नाम तीन अच्छों शब्दों का था, इनका नाम था कार्ल बॉन लिनी, और बाद में इन्होंने बाइनोमियल क्लेचर के आधार पर अपना ही नाम घटा के दो शब्दों का कर दिया था, कैरोलस लिनियस कर दिया था। तो आजकल हम साइंटिफिक नेम रखने में जो सबसे ज्यादा तरीका अपनाते हैं वो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर का ही होता है। अभी इसके बारे में डिटेल में बात करेंगे। कभी कभी जरूरत पड़ने पर ट्राइनोमियल नॉमेनक्लेचर भी अपनाना पड़ता है। जैसे तुम बात समझो कि हमारे तीन लड़के हों, एक इंडिया में बना है, एक अमेरिका, एक चाइना में चला जाए, तो हो सकता है अभी वो एक दूसरे को पहचाने, लेकिन दो चार पांच पीढ़ियां गुजरने के बाद जो इंडियन होंगे उनकी शकल सूरत अलग हो जाएगी, अमेरिकन होंगे शकल सूरत अलग हो जाएगी, और जो चाइनीज होंगे शकल सूरत अलग अलग हो जाएगी, बिल्कुल भिन्न होने लग जाएंगे। लेकिन हाँ, वो अगर आपस में शादी कर लें तो उनके बच्चे तो पैदा होंगे। तुम भी जानते हो कि जो आपस में ब्रीडिंग करके संतानें पैदा कर सकते हैं, फर्टाइल संतानें पैदा कर लेते हैं, वो एक ही जात के कहलाते हैं। तो तीनों हमारे लड़कों के जो वंशज हैं उनकी जात तो एक ही कहलाएगी, लेकिन बावजूद शकल सूरत भिन्न होने लगी, इसलिए हम अब उनको सब स्पीसीज में बांट देंगे। ऐसा लगता है इंडियन वाले को दिलीप गंगवार इंडिकाना कह देंगे, दिलीप गंगवार अमेरिकाना कह देंगे, दिलीप गंगवार चाइना कह देंगे। तो इस तरह से कभी कभी हमें जब स्पीसीज का साइज बहुत बड़ा हो जाता है तो फिर सब स्पीसीज बनानी पड़ती है, उस सब स्पीसीज को रिप्रेजेंट करने के लिए हमको ट्राइनोमियल नॉमेनक्लेचर अपनाना पड़ता है। ऐसे ही हुआ होगा, तुमने कौवा के बारे में अगर सुना हो कि कौवा जो होता था, मान लो इंडिया में था, उसका नाम था कॉर्वस स्प्लेंडेंस, और जैसे जैसे उसके बच्चे पैदा होते चले वो माइग्रेट करते चले गए, कुछ लंका में चले गए, चूंकि दोनों के बीच में समुद्र आ गया था तो ऐसा लगता जियोग्राफिकल बैरियर आ गया, तो ये कौवा आपस में मिल नहीं पाए, नतीजा शकल सूरत में भिन्न होने लगे, उनका नाम बदल गया। किसी का नाम कॉर्वस स्प्लेंडेंस स्प्लेंडेंस हो गया, किसी का नाम कॉर्वस स्प्लेंडेंस प्रोडिगेटस हो गया, किसी का कॉर्वस स्प्लेंडेंस आइसोलेंस हो गया। तो इस तरह से जो तीसरा शब्द है, चाहे आइसोलेंस हो चाहे प्रोडिगेटस हो, ये सारे शब्द जो होते हैं सब स्पीसीज को रिप्रेजेंट करते हैं। सबसे कॉमन जो मेथड होता है नॉमेनक्लेचर का वो बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर ही है। और जो कैरोलस लीनियस थे, इन्होंने बाइनोमियल नॉमेनक्लेचर के लिए कुछ रूल्स बनाए थे, चाहे तो उनको, इसलिए उनको लीनियंस रूल्स कहते हैं। और ये जो रूल्स बनाए थे हम तुम्हें बताएं, इन्होंने सबसे पहले अपनी बुक में लिखा था स्पीसीज प्लांटेरम में सत्रह सौ तिरपन में लिखा था। तो मतलब ये कहना चाहते हैं कि इन्होंने जो रूल्स बनाए थे वो पहले प्लांट के लिए बनाए थे और इसलिए उनको कहते हैं आई सी बी एन। इसी तरह जो एनिमल्स होते हैं उनके नॉमेनक्लेचर के लिए भी कुछ रूल बनाए थे, उनको भी कहते हैं आई सी जेड एन। किसी को पूरा नाम पता, International Code of Botanical Nomenclature, International Code of Zoological Nomenclature. तो हम तुम्हें बताएंगे ये जो रूल्स बनाए थे इनमें कुछ पॉइंट तो कॉमन थे। चलो हम तुम्हें किसी एक का नाम लिख के दिखाते हैं। जैसे मैंगो का नाम की बात करें तो इसका साइंटिफिक नेम होता है मैंगीफेरा इंडिका, मैंगीफेरा इंडिका। तो तुम समझ गए होगे कि ये पहला रूल ये था कि जब भी किसी एनिमल या प्लांट का साइंटिफिक नेम लिखा जाए तो वो सिर्फ लैटिन भाषा के दो ही शब्दों का होना चाहिए। दूसरी बात थी, जो पहला शब्द होता है ये जीनस को अर्थात जेनरिक एपिथेट कहलाता है, जीनस को रिप्रेजेंट करता है। दूसरा शब्द होता है स्पीसीज को दर्शाता है। पहले शब्द का पहला लेटर हमेशा कैपिटल में होना चाहिए, दूसरे का दूसरा लेटर हमेशा स्मॉल में होना चाहिए। अगर ये कंप्यूटर से बनाया गया तो इटैलिक्स में होना चाहिए, अगर हाथ से लिखा गया तो इनमें अंडरलाइन कर देना चाहिए ना, क्योंकि अंडरलाइन क्यों किया गया, ये दर्शाता है कि साइंटिफिक नेम है, अर्थात ये मैंगीफेरा उर्दू का शब्द नहीं है, अंग्रेजी का शब्द नहीं है, लैटिन भाषा का शब्द है, इसलिए दर्शाता है। इसी तरह जैसे मान लो सीरीज का पौधा दिखाएं हम, उसका साइंटिफिक नेम लिख के दिखाएं तो हम तुम्हें बोलेंगे उसका नाम होता है एल्बिजिया लेबिक, और बाद में लिख दिया जाता है लिन, बाद में लिख दिया जाता है बेंथ। कभी कभी क्या होता है साइंटिफिक नेम के बाद ये जो लिन ब्रैकेट में लिख दिया गया, ये मतलब अथॉरिटी को रिप्रेजेंट करता है, अर्थात इस वैज्ञानिक ने इस स्पीसीज को सबसे पहले डिस्क्राइब किया गया हो, लेकिन बेंथ भी लिखा है, इसका मतलब ये सब अथॉरिटी कहलाती है, इसने बाद में जो है इसमें करेक्शन किया होगा। ये जो होते हैं ये जो एब्रीविएशन फॉर्म में लिखे जाते हैं। तो कुछ रूल्स तो कॉमन थे। पहला रूल दो ही शब्दों का होना चाहिए। दूसरा रूल क्या था कि पहले जीनस जेनरिक एपिथेट का कैपिटल लेटर और स्पेसिफिक स्पेसिफिक एपिथेट का स्मॉल लेटर से शुरुआत होनी चाहिए। तीसरा रूल क्या था, इन दोनों के बीच में कोई डैश या हाइफन नहीं होना चाहिए। और चौथा रूल क्या था, हमने बताया था कि अगर ये प्रिंटेड है तो इटैलिक्स में होना चाहिए, और हैंड रिटन है तो अंडरलाइन कर देना चाहिए था, और बाद में लिखी जाती है अथॉरिटी या फिर सब अथॉरिटी। इस तरह से कुछ रूल तो कॉमन होते हैं, लेकिन कुछ जूलॉजिकल या बॉटनिकल रूल्स अलग भी होते हैं। जैसे अगर हम तुम्हें जूलॉजिकल रूल्स की बता, बात बताएं तो अगर चूहे का नाम बताएं, चूहे का तो रैटस रैटस क्या नाम होता है, रैटस और रैटस।
इसको कहते हैं।
मतलब यहां पर यह संभावना है कि जो जेनेरिक एपिथेट हो वही स्पेसिफिक एपिथेट भी हो। जब एक ही वर्ड से जीनस स्पीसीज दोनों रिप्रेजेंट किए जाते हैं तो कंडीशन को कहते हैं टाटोनिम्स। क्या कहते हैं इसको, टाटोनिम्स कहते हैं, जो कि जूलॉजी में ही मान्य है, बी एच यू में एक बार पूछा गया था। लेकिन कभी कभी जैसे हम तुम्हें पूरा अगर इसका रैट का दोबारा फिर से एक बार नाम लिख के दिखाएं, चाहे गोरिल्ला का नाम दिखाएं, चाहे नाग देवता का नाम दिखाएं, जैसे रैट का नाम होता है तो रैटस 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 दो बार, एक बार और लिखा जाता है, अर्थात गोरिल्ला गोरिल्ला गोरिल्ला, नाजा नाजा नाजा। और तो, तो जूलॉजी में यह भी मान्य है कि जो स्पीसीज का शब्द है वही सब स्पीसीज का भी हो, और इस कहानी को कहते हैं ऑटोनिम्स। क्या कहते हैं, ऑटोनिम्स। मगर तो ये कहानी सिर्फ जूलॉजिकल नॉमेनक्लेचर में लागू होती है, बॉटनिकल में नहीं होती है। लेकिन प्लांट में हम तुम्हें बताएं एक नई कंडीशन लागू होती है जिसको कहते हैं होमोनिम्स, अर्थात सेम साइंटिफिक नेम से दो अलग अलग स्पीसीज को रिप्रेजेंट किया जा सकता है, जैसे प्रूनस डल्सिस, और उसी वही बेर का नाम, नाम भी है और बादाम का भी नाम है। तो इस तरह से नॉमेनक्लेचर वाली कहानी खत्म हो गई। जब तक हम साफ करें फिर से बताना कि नॉमेनक्लेचर माने क्या होता है कि एस्टेब्लिशमेंट ऑफ डेफिनेट नेम। और हमने कहा था नॉमेनक्लेचर कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का, लोकल नेम, वर्नाकुलर नेम या कॉमन नेम कहते हैं। तीसरा कौन बताता है, साइंटिफिक नेम। लोकल नेम में क्या दिक्कत थी कि language sign time to time, person to person बदलते रहते हैं। साइंटिफिक नेम यूनिवर्सल होते हैं, लैटिन लैंग्वेज में लिखे जाते हैं। पहला तरीका बाइनोमियल बताया, दूसरा आपने पहला पॉलिनोमियल बताया, दूसरा बाइनोमियल बताया, तीसरा कभी कभी ट्राइनोमियल नॉमेनक्लेचर भी अपनाना पड़ता है, लेकिन ट्राइनोमियल नॉमेनक्लेचर सब स्पीसीज को डिफाइन करने के लिए था। जो सिस्टमेटिक्स थी जिसका पहला स्टेप हो चुका है आइडेंटिफिकेशन, दूसरा नॉमेनक्लेचर, तीसरा स्टेप था क्लासिफिकेशन। और क्लासिफिकेशन माने सिंपली होता है वर्गीकरण। क्या नाम होता है, वर्गीकरण। तो हमने कहा grouping of anything into category is called classification. जैसे तुम जानते हो हमारे दादा परदादा जो पूर्वज थे वो भी जीवों को अपने हिसाब से क्लासीफाई करने लगते थे। ऐसा लगता है भेड़ को उन्होंने ऊन देने वाला मान लिया था, घोड़ा गधा को बोझा ढोने वाला मान लिया था ना, और गाय भैंस को दूध देने वाला जानवर मान लिया था। तो ये भी क्लासिफिकेशन था अपने टाइप का। तो क्लासिफिकेशन माने होता है grouping of anything into category, है ना। और हमने कहा था अलग बात है कि आज हम केवल बायो क्लासिफिकेशन की बात करेंगे। बायो जीवों का क्लासिफिकेशन करते समय ऐसा लगता है कि पी सी ओ में लग गया फंगस, पी सी ओ में फफूंदी लग गई, फंगस लग गई, अर्थात इतने शब्द इस्तेमाल किए जाते हैं, बस एक अलग से लिख लेना। के मतलब होता है किंगडम, के मतलब होता है किंगडम शब्द इस्तेमाल किया जाता है। पी मतलब होता है फाइलम, ये अलग बात है कि बॉटनी में फाइलम की जगह क्या बोला जाता है, डिवीजन। और सी माने होता है क्लास, ओ माने होता है ऑर्डर, फैमिली माने, एफ माने फैमिली, और गा माने होता है जीनस, और या सा माने होता है स्पीसीज। इस तरह से अगर हम तुम्हें इंसान का क्लासिफिकेशन करके दिखाएं तो तुम भी जानते हो कि जैसे फाइव किंगडम सिस्टम था, मोनरा था, प्रोटिस्टा था, फंजाई था, प्लांटी था और एनिमेलिया। हम लोग तो एनिमल हैं, और एनिमेलिया को तमाम सारे फाइलम थे, जैसे पोरीफेरा से लेकर सिलेंटेटा, प्लेटीहेलमिन्थीज करते करते हम लोग आते हुए इसमें किसमें आते हैं, कार्डेटा में।
कार्डेटा को भी तुमने सुना हो कि हम लोग तमाम भागों में बांटते हैं, जैसे यूरो कार्डेटा, सिफेलो कार्डेटा और वर्टिब्रेटा में। अब वर्टिब्रेटा में अब हम डायरेक्ट थोड़ा पहुंच एग्नेथा और नेथोस्टोमेटा नहीं बताएंगे। अगर हम लोग नेथोस्टोमेटा की बात करें तो इसी में आती थी फिश तमाम सारे, और फिश के बाद आते थे एम्फीबियंस, रेप्टाइल, बर्ड्स और मैमल्स आते थे। और जो मैमेलिया क्लास हुआ करता था प्रोटोथीरिया, मेटाथीरिया, यूथीरिया, यूथीरिया में सोलह ऑर्डर पढ़ाए जाते थे, जिसमें आखिरी ऑर्डर था प्राइमेटा ना, आखिरी ऑर्डर कौन था? प्राइमेटा। तो अगर हम ह्यूमन पर बेस पढ़ाएं तो ऐसा लगता है हमारा किंगडम कौन सा हो गया? एनिमेलिया। फाइलम कौन सा हो गया? कार्डेटा। क्लास कौन सा क्लास कौन सा हो गया हमारा? क्लास हो गया मैमेलिया। और ऑर्डर कौन सा होता है हमारा? प्राइमेटा। और जब हम तुम्हें ह्यूमन इवोल्यूशन पढ़ाएंगे तब बताएंगे हमारी फैमिली का नाम होता है होमिनिडी, और हमारे जीनस का नाम होता है होमो, और हमारी जात का नाम होता है सैपियंस। क्या नाम होता है? सैपियंस। इस तरह से हम तुम्हें बताएं कि हमने ऐसा लगता जो इधर काले पेन से लिखे हैं ये जो शब्द होते हैं ये कैटेगरी कहलाते हैं, और इधर जो लाल पेन से लिखे हैं इन्हीं को कहा जाता है एक वचन टैक्सॉन, बहुवचन टैक्सा, एक वचन माइटोकॉन्ड्रियन, बहुवचन माइटोकॉन्ड्रिया। याद रखना ये जो इधर शब्द लिखे हैं ये कैटेगरी कहलाते हैं। तो हमें कोई बताइए ये क्लासिफिकेशन में सबसे स्मॉलेस्ट कैटेगरी कौन हुई? तो स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन या basic unit of classification species कहलाती है। और लार्जेस्ट टैक्सॉन कौन हुआ या लार्जेस्ट कैटेगरी कौन हुई? किंगडम। या हमारा लार्जेस्ट टैक्सॉन कौन सा है? एनिमलिया। हमारी स्पीसीज कौन सी? ये। अब हम तुम्हें बताएं कहा जाता है क्लासिफिकेशन में कि इस तरह से जो सब अब आज आजकल क्लासिफिकेशन करते समय ये सात शब्द सात कैटेगरी बोली जाती है। ये अलग बात है कि फादर ऑफ सिस्टमेटिक्स अर्थात कैरोलस लिनियस ने पांच ही इस्तेमाल की थी, सात नहीं इस्तेमाल की थी। कौन कौन सी बताई थी? पी सी ओ में लग गया फंगस। तो मजे की बात है ना तो इन्होंने ये शब्द इस्तेमाल किया था ना ये शब्द इस्तेमाल किया था, बल्कि एक नया शब्द इस्तेमाल किया था जिसका नाम था वैरायटी। बाद में क्या किया गया, ये वैरायटी शब्द हटा दिया गया, ये नया जोड़ दिया गया, ये नया जोड़ दिया गया, एक और नया जोड़ दिया गया। ये जब आयुष का एग्जाम हुआ था उसमें एक बार पूछा गया था कैरोलस लिनियस ने क्लासिफिकेशन करते समय कितनी कैटेगरी इस्तेमाल की थी? टोटल पांच, जबकि आजकल हम लोग सात पढ़ते हैं। तो हम तुम्हें बताएं, तुम भी जानते हो किसी भी चीज को साइज के घटते या बढ़ते क्रम में जब पेड़ लिखा जाता है तो जो ग्रेडेशन तैयार होता है इसी को हायरार्की कहते हैं। ये जो हम तुमने पेड़ जैसा तैयार किया इसको वैसे डिसेंडिंग ऑर्डर में लिखना चाहिए, लेकिन हमें समझाने की सुविधा होती है तो इसलिए हम असेंडिंग ऑर्डर में लिखे दे रहे हैं। तो हमने तुमसे कहा ये जो पेड़ जैसा तैयार हो जाता है इसी को कहते हैं टैक्सोनॉमिक हायरार्की कहते हैं। और चूंकि कैरोलस लिनियस ने तैयार किया था इसलिए कभी कभी इसको लीनियन हायरार्की भी कहते हैं। तो फिर एक बार स्मॉलेस्ट यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन या बेसिक यूनिट ऑफ क्लासिफिकेशन क्या है? स्पीसीज है। तो अगर तुम्हें स्पीसीज की परिभाषा पता चल जाए तो फिर जीनस, फैमिली, ऑर्डर की परिभाषा पढ़ने की जरूरत नहीं है, क्योंकि फिर तो हम ये कह देंगे कि सिमिलर टाइप ऑफ स्पीसीज मिलकर जीनस बनाती है, तमाम सारे सिमिलर जीनस मिलकर फैमिली, फैमिली मिल जाए तो ऑर्डर, ऑर्डर मिल जाए तो क्लास बन जाता है। बात समझना। तो सबसे पहले बात है, हाँ एक बात और है कि अगर हम कंपेयर करें दो जीवों के बीच तो जिनका टैक्सॉन जितना छोटा कैटेगरी या टैक्सॉन जितना छोटा वाला सिमिलर होता है उनके लक्षणों में स्पेसिफिक करेक्टर उतनी ज्यादा कॉमन हो जाते हैं। जैसे मान लो हमारा नाम ना, हम हैं होमोसेपियंस, हमारी जात है होमोसेपियंस, और स्टूडेंट तुम्हारी भी जात है अगर होमोसेपियंस, तो हम लोग की स्पीसीज तब कॉमन है, तो हमारे अंदर दो सौ छह हड्डियां, तुम्हारे अंदर दो सौ छह हड्डियां, हमारे अंदर स्टमक इंटेस्टाइन तुम्हारे अंदर हमारे पास बत्तीस बत्तीस दांत, तुम्हारे अंदर बत्तीस दांत, दो आंखें दो नाक दो कान, सब कुछ मैच करता है ना। लेकिन अगर हम अपनी तुलना कॉकरोच से करें तो कॉकरोच और हमारी जाति एक नहीं है। कहां हमारी होमोसेपियंस और उसकी पेरीप्लेनेटा अमेरिकाना, हमारा उसका जीनस भी सेम नहीं, फैमिली भी सेम नहीं और ऑर्डर भी नहीं। कहां हमारा ऑर्डर है प्राइमेटा, उसका आर्थ्रोपोडा का आर्थोप्टेरा, हमारा क्लास है मैमेलिया, उसका कहां इंसेक्टा, हमारा फाइलम तक मैच नहीं, हमारा कॉर्डेटा उसका आर्थ्रोपोडा। बस क्या सिमिलर है हमारा उसका किंगडम, दोनों ही एनिमल कहलाते हैं। तो हमारे उसके बीच क्या सिमिलरिटी हुई, ना ना बोन्स की हुई ना लिम्स की हुई, बस एक बात है कि विदाउट सेल सेल वाल हम लोग भी हैं, विदाउट सेल वाल वो भी है। तो जितना टैक्सॉन छोटा होता है दो ऑर्गेनिज्म के बीच, उनके बीच स्पेसिफिक करेक्टर उतने ज्यादा कॉमन होते हैं। याद आया? तो मैं हमें ये बताई क्लासिफिकेशन वाली बात। हाँ, बात ये कह रहे थे कि अगर स्पीसीज की परिभाषा पता चल जाए तो फिर सिमिलर टाइप ऑफ स्पीसीज मिल जाए तो जीनस और तमाम सारे जीनस मिल जाए तो ऐसे फैमिली ऑर्डर सब बनता चला जाएगा। तो मेन बात है स्पीसीज कहते किसको, एक जात किसको कहते हैं। तो हम तुम्हें बताएं कि स्पीसीज या स्पीसीज कॉन्सेप्ट, स्पीसीज शब्द सबसे पहले भी जॉन रे ने ही इस्तेमाल किया था। जातियों की पहचान करने के लिए सबसे जो पुराना तरीका था उसको कहते थे कहते थे मार्फोलॉजिकल स्पीसीज कॉन्सेप्ट। तुम भी सोचो, अगर तुम खेत में गए और तुम्हें कुत्ते जैसा जानवर मिला, तुम्हें लगता है वो कुत्ता नहीं, फिर भी घर आके ये कहोगे कुत्ते जैसा जानवर मिला, किसके आधार पर? बाहरी शकल सूरत के आधार पर, अर्थात मार्फोलॉजी के आधार पर। तो पहले यही कहा जाता था कि दो जो दो जीव जो शकल सूरत में आपस में मैच करते हैं वो एक ही जाति के कहलाते हैं। लेकिन हकीकत है ऐसा नहीं होता। भेड़िया की शकल, लोमड़ी की शकल अलग होती है, कुत्ता कुत्ते से मैच करती है लेकिन कुत्ता नहीं होते हैं। तो मार्फोलॉजिकल स्पीसीज कॉन्सेप्ट सबसे पुराना था, लेकिन ये मान्य नहीं हुआ। वैज्ञानिक थे अर्नेस्ट मेयर, उन्होंने एक नया स्पीसीज का जात पहचानने का तरीका बताया था जिसका नाम है बायोलॉजिकल स्पीसीज कॉन्सेप्ट। इस कॉन्सेप्ट के अनुसार दो एनिमल्स चाहे शकल सूरत में मैच करें या ना करें, लेकिन अगर वो आपस में ब्रीडिंग करके फर्टाइल संतानें पैदा <clears throat> कर सकते हैं तो फिर जरूर वो जो है एक ही जात के मेंबर होते होंगे। तुम भी जानते हो हम लोग की शकल सूरत कैसी होती है, चाइनीज की शकल सूरत कैसे, अगर यहाँ इंडियन लड़का चाइनीज लड़की शादी कर दे और संतान पैदा हो जाए तो समझ जाना कि इंडियन और चाइनीज एक ही जाति के जानवर हैं, मतलब एनिमल हैं, अर्थात तो दोनों ही होमोसेपियंस हैं। इस तरह से आजकल बताया जाता है कि स्पीसीज के बीच में, दो जातियों के बीच में जो सबसे बड़ा बैरियर है वो है रिप्रोडक्टिव आइसोलेशन, अर्थात जात की परिभाषा हम लोग रिप्रोडक्शन के आधार पर देते हैं। फर्टाइल संतान पैदा कर ले तो वो एक ही जाति के कहलाते हैं। बात होता ना। अब हमें कुछ नहीं करना, इस स्पीसीज मिल गई, जीनस बन गया, जीनस तमाम सारे जीनस मिल जाए तो फिर हमें बन जाएगी क्या, ऊपर ऐसे बढ़ते चले जाओ, फैमिली ऑर्डर क्लास फाइलम। तो अच्छा एक बात बताना, कोई मानव ह्यूमन की स्पीसीज बताएगा? होमोसेपियंस। अच्छा बताओ मस्का डोमेस्टिका किसकी जात है? मक्खी की होती है। अच्छा ये बताओ कि तुम समझ गए, पैंथेरा लियो किसको कहते हैं? पैंथेरा लियो, पैंथेरा टिग्रिस कहते हैं, पैंथेरा टिग्रिस। इस तरह से आप तुम करना। अच्छा बस थोड़ा सा हम अब इसके बारे में नहीं बताएंगे, जरा एक टेबल फॉर्म में बनी है अपनी बुकलेट में, एन सी ई आर टी दोनों में, और वहां पर कुछ एनिमल्स के के नाम लिखे, प्लांट के नाम लिखे हैं, वो तुम्हें अपने खुद से पढ़ना। जैसे होमोसेपियंस लिखा तो हमने तुम्हें बताया ये ह्यूमन का नाम होता है और इसका बायोलॉजिकल नेम होमोसेपियंस होता है। अभी इसका पूरा क्लासिफिकेशन करके दिखा सकते हैं कि इसका फाइलम क्या कहलाता था, कार्डेटा, और इसका फाइलम के बाद P C class, P C O, P C O phylum के बाद किसका होना था, क्लास। तो क्लास क्या बताया था अभी हमने, मैमेलिया बताया था। ऑर्डर हमने तुम्हें प्राइमेटा बताया था, और फैमिली हमने बताई थी कौन सी, होमिनिडी, और जीनस कौन सा बताया था, होमो, और स्पीसीज बताई थी सेपियंस। अच्छा, जब तक हम साफ करें हमें बताना मैंगो की फैमिली कौन सी है, एनाकार्डियसी। अच्छा, गेहूं की कौन सी है, पोएल्स। पोएल्स फैमिली है नहीं, पोएल्स तो ऑर्डर कहलाता है। क्या कहलाता है, ऑर्डर। जरा हमें <clears throat> potato का साइंटिफिक नेम बताओ, सोलेनम टुबरोसम। अच्छा, बैगन का क्या नाम होता है, सोले। अब हम तुम्हें बताएंगे टैक्सोनॉमिक एड, अर्थात वैज्ञानिकों ने टैक्सोनॉमी यानी क्लासिफिकेशन करने के लिए कुछ अपनी सुविधा के लिए कुछ संसाधन तैयार कर रखे हैं, जिसमें से सबसे पहली हेडिंग है ये क्या, हर्बेरियम। हमने तुमसे कहा था हम जरूरी नहीं पूरी हेडिंग लिखें। हर्बेरियम क्या होता है, तो तुमने जैसे इंटरमीडिएट में हर्बेरियम फाइल बनाई होगी, सबसे पहले तो देखा था कि उसमें एक कागज होता था और जिसका साइज कोई बताएगा, उसका साढ़े सोलह इंच जो है लंबाई होती थी, और हमने कहा था कि साढ़े ग्यारह इंच जो होती है चौड़ाई होती थी। कभी कभी ये एक बार पी बी टी में पूछा गया था, इसकी जो डायमेंशन थी कागज की ये सेंटीमीटर में पूछी गई, तो तुम भी जानते हो कि एक इंच में ढाई सेंटीमीटर होता, गुणा कर देना तो आंसर सेंटीमीटर में आ जाएगा। तो इस तरह से एक फाइल बनाते थे हम लोग इंटरमीडिएट में, और एक कागज पे, और सब ध्यान हो कोई जैसे गुड़हल की पत्ती तोड़ लाए तो पहले दो दिन न्यूज़पेपर के अंदर दबा के ईंटा के अंदर रख देते थे धूप में, जैसे वो सूख जाए और सीधी हो जाए। और फिर उसी लीफ को हम लोग क्या करते थे, लीफ को क्या करते थे, इस सेलो टेप की मदद से इस कागज पे चिपका देते थे सेलो टेप की मदद से ना। और फिर यहाँ पर यह भी लिखते थे कि ये लीफ किसकी है, अर्थात इसका पहले तो हम लोकल नेम लिखते थे, फिर इंग्लिश नेम भी लिखते थे, साइंटिफिक नेम भी लिखते थे, और फिर ध्यान करो ये कौन लीफ कहां से लाया है, अर्थात तो कलेक्टर कौन है और कलेक्शन कहां से किया गया, और उसकी डेट भी लिखा करते थे, और इधर कलेक्टर का नेम भी लिख देते थे। हाँ, कुल मिला के ये कहना चाहते थे इस तरह से पूरी फाइल तैयार करते थे, और इन फाइल को बुक सेल्फ में बेंथम एंड होकर के क्लासिफिकेशन के आधार पर अरेंज कर दिया जाता है और तैयार हो जाता है हर्बेरियम। तो हर्बेरियम क्या है, हर्बेरियम है लगता है ड्राइड प्रेस्ड है ना और प्रिजर्व्ड प्लांट पार्ट का इस कलेक्शन है, और ये, मतलब ये स्टोर हाउस है जहां ड्राइड प्रेस्ड और प्रिजर्व्ड प्लांट पार्ट का कलेक्शन किया जाता है। और इसमें हमने कहा था कि सबसे ज्यादातर हर्बेरियम जो होते हैं किसी बॉटनिकल गार्डन में ही बनाए जाते हैं। तुमने क्या रॉयल बॉटनिकल गार्डन सुना, वहां पर हर्बेरियम है, और तुमने इंडियन बॉटनिकल गार्डन सुना, वहां पर भी हर्बेरियम है। तो यहाँ पर ड्राइड प्रेस्ड और प्रिजर्व्ड प्लांट पार्ट का कलेक्शन किया जाता है, और उन जिन स्टोर हाउस में ये बेंथम एंड हुकर के क्लासिफिकेशन के आधार पर अरेंज की जाती है उसी स्टोर हाउस को कहते हैं हर्बेरियम। इसी तरह का एक और संसाधन बना रखा है बोटेनिकल गार्डन, नाम सुना है? तो हमने तुमसे कहा था कि बोटेनिकल गार्डन में क्या होता है, जिंदा प्लांट का कलेक्शन किया जाता है। अरे तुमने ना देखा हो तो चिड़ियाघर में ही चले जाना, पौधे लगे होते हैं, उनके ऊपर टैग लगा होता है कि ये शीशम का पौधा है, डलबरिया शीशू का पौधा होता है, और उसके बारे में सारी जानकारी, उसका इंग्लिश नेम, साइंटिफिक नेम सब कुछ लिखा जाता है। तो इस तरह के कलेक्शन को बॉटनिकल गार्डन कहते हैं। और इंडियन बॉटनिकल गार्डन तुमने सुना होगा, national botanical N B R I का फुल फॉर्म कोई पता है? लखनऊ में जो है national N B R I, national botanical research institute, उसको पहले जमाने में कुछ और कहते थे। इसके बाद हमने तुम्हें एक शब्द बताया था म्यूजियम। क्या बताया था? म्यूजियम मतलब क्या होता है?
यहाँ पर जो है स्पेसिमेन का कलेक्शन किया जाता है। ज्यादातर जो म्यूजियम बनाए जाते हैं स्कूल कॉलेज में ही बनाए जाते हैं। हमें खूब जाना मेडिकल कॉलेज की छत पे एनाटॉमी का म्यूजियम था और बायोलॉजी की हमने लैब में जब भी म्यूजियम देखा था वहां हमने सांप देखा था, आम देखा था, बिच्छू देखा था। अर्थात म्यूजियम में क्या होता है, कलेक्शन किया जाता है एनिमल्स का, और लेकिन अगर या प्लांट का, लेकिन अगर वो ड्राइड स्पेसिमेन है तब तो उनको ऐसे ही रख दिया जाता है। अगर फ्लैशी पार्ट है, जैसे सांप जिंदा दिखाना है, पका आम दिखाना है, तो फिर जो फ्लैशी पार्ट होते हैं उनको प्रिजर्व करके फॉर्मलिन में प्रिजर्व करके रखते हैं। अगर मान लो मक्खी दिखाना है बच्चों को, मक्खी कैसी होती है ताकि वो समझ पाए, उसके बारे में आइडेंटिफिकेशन कर पाए, तो फिर जो इंसेक्ट होते हैं उनको किल करके और स्लाइड में बंद के बॉक्स के अंदर बंद कर दिया जाता है। अब मान लो किसी को ऑस्ट्रिच इंडिया में नहीं होता है, बच्चों को ऑस्ट्रिच दिखाना है, उसके बारे में जानकारी देनी है, तो फिर क्या करती है, जब लार्ज बर्ड होती है, एनिमल्स होते हैं, तो उनका पेट फाड़ के रुई रुई भर के अर्थात स्टफ भर के उनको ऐसे ही खड़ा कर दिया जाता है। हमने कई बार जिम कॉर्बेट गए तो वहां एक म्यूजियम था और वहां टाइगर का रखा था, स्टैचू बना के रखा था, तो ऐसा लगता था जिंदा है, बस पेट फाड़ के अंदर रुई भर के सिलाई करके ऐसे रख दिया गया। तो जो लार्ज एनिमल्स होते हैं वो स्टफ करके रखे जाते हैं। कई बार हमने देखा चिड़ियाघर में डायनासोर अब बचे नहीं इस पृथ्वी पर, तो उनकी हड्डियां बना के ऐसे रख दी जाती है। तो बोन्स हो सकते हैं, इंसेक्ट जो होते हैं किल करके रखे जा सकते हैं म्यूजियम। साथ ही साथ हमने तुम्हें बताया कि जू या जूलॉजिकल पार्क, जूलॉजिकल पार्क कहो या सिंपली चिड़ियाघर कहो, चिड़ियाघर में क्या होता है, जो वाइल्ड एनिमल होते हैं, जंगली जानवर हैं, वो मानव अपनी सुपर सुपरविजन में उनको रखता है, अपनी देख रेख में रखता है। और उद्देश्य सबसे बड़ा तो ये होता है, तुम कभी देखना कि जब शेर रखा जाता है चिड़ियाघर में तो शेरनी भी रखी जाती है, तो उसका उद्देश्य सबसे बड़ा उद्देश्य तो होता है कि इनको फेवरेबल कंडीशन प्रदान की जाए, ये खाए पिए बीमारियों से ग्रसित ना हो, ताकि खूब अपने बच्चे पैदा करें। तो इनको हमने कहा था इनको विलुप्त होने से बचाने के लिए ऐसा किया जाता है। ये अलग बात है कि जब चिड़ियाघर में है तो हम लोग बच्चों को ले जाते हैं, उनका एंटरटेनमेंट भी हो जाता है और उनको ज्ञान भी प्राप्त हो जाता है। तो इस तरह से तमाम सारे कलेक्शन वाले रखे। साथ ही साथ वैज्ञानिकों ने तुम्हें बताया कि हमने की सिस्टम भी डेवलप की, की सिस्टम जो अभी हम बता चुके थे, जॉन ने तैयार की थी, और इसमें दो दो स्टेटमेंट दिए जाते थे। उस पहले स्टेटमेंट को लीड वन कहा जाता था, दूसरे को लीड टू कहा जाता था, और दोनों को मिलाकर एक जोड़ी अर्थात एक कपलेट कहा जाता है, कपल माने जोड़ा ही होता है। साथ ही साथ कुछ प्रिंटेड रिकॉर्ड्स भी बना रखे। प्रिंटेड रिकॉर्ड्स में सबसे पहले हम तुम्हें बताएंगे कौन सा फ्लोरा, क्या बताएंगे, फ्लोरा। तो फ्लोरा जो होती है किसी शहर की, तुम टेलीफोन डायरेक्टरी की तरह समझो। जैसे कानपुर की बात करें तो यहाँ पर बर्रा में कितने के पास लोगों के पास बी एस एन एल का फोन है, और ये आवास विकास तीन नंबर में किसके पास है, आजाद नगर में किसके पास है। अर्थात फ्लोरा में किसी जियोग्राफिकल एरिया पर कितने हैबिटेट हैं और वहां पर कौन कौन सी प्लांट स्पीसीज पाई जाती हैं, इनका पूरा इंडेक्स तैयार किया जाता है, पूरा इंडेक्स दिया रहता है। दूसरी दिया था मैनुअल। मैनुअल जो होती है, अब किसी जात को पहचानना है, मान लो डलबरिया शिशु को पहचानना है, तो उस पौधे के कुछ तो लक्षण होंगे। तो इसमें क्या होता है, किसी पर्टिकुलर स्पीसीज को पहचानने के लिए से संबंधित इंफॉर्मेशन दी जाती है। साथ ही साथ दिया जाता है मोनोग्राफ। मोनोग्राफ जो होता है, मोनोग्राफ जो होता है ये जो होता है इसमें किसी एक टैक्सॉन का पूरा जिक्र किया जाता है। मान लो तुमने फैमिली चुन ली है सोलेनेसी, तो फिर इस सोलेनेसी में तुम हम लोग अब, अब पता नहीं पढ़ाई जाती नहीं पढ़ाई, पहले हम तुम्हें बताएं तो पहले तो सोलेनेसी फैमिली के प्लांट के क्या क्या कैरेक्टरिस्टिक होंगे ये दिया रहता था। फिर सोलेनेसी फैमिली का पूरा क्लासिफिकेशन की इस फैमिली में कितने जीनस आते हैं, तो इस तरह से किसी एक टैक्सॉन का संपूर्ण जानकारी इसमें दी जाती थी। और इसके बाद आती है कैटलॉग। कैटलॉग फ्लोरा लगभग एक जैसे होते हैं, बस इसमें क्या है जियोग्राफिकल एरिया के हिसाब से इंडेक्स तैयार की जाती है। और जो कैटलॉग होता है, जैसे फोन खरीदने जाते हैं सैमसंग का, तो कहते हैं भाई साहब कौन कौन से फोन अवेलेबल हैं, वो कहता है हमारे पास सारे अभी नहीं है, तो कैटलॉग ही दिखा दो, हम लोग पिक्चर देख लेते हैं और ये देख लेते हैं कि एम सीरीज का कौन कौन सा है, एस सीरीज का कौन कौन सा है, ए सीरीज का कौन कौन सा है। अर्थात यहां पर खास बात होती है कैटलॉग्स में कि किसी पर्टिकुलर जियोग्राफिकल एरिया पर कौन कौन सी जातियां दी जा, पाई जाती हैं वो अल्फाबेटिकली अरेंज की जाती है। कैसे अरेंज की जाती है? अल्फाबेटिकली। तो इस तरह से पहला चैप्टर जो है यूनिट फर्स्ट का खत्म हो गया। अब हम लोग पढ़ेंगे दूसरा चैप्टर बायोलॉजिकल क्लासिफिकेशन।